Hariyali Teej vs Hartalika Teej, एक नहीं होती हरियाली और हरतालिका तीज। जानिए इनमें क्या है बड़ा अंतर। हरियाली तीज वर्सेस हरतालिका तीज। हिंदू धर्म में प्रत्येक व्रत व त्योहार का एक खास महत्व होता है और उस दिन विशेष पूजा पाठ की जाती है। महिलाओं के लिए करवा चौथ के साथ ही तीज का त्योहार भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। बता दें कि तीज का पर्व साल में तीन बार आता है। इसमें कजरी तीज, हरतालिका तीज और हरियाली तीज शामिल है। तीज का व्रत महिलाएं अखंड सौभाग्य की कामना और घर में सुख शांति के लिए रखती हैं। लेकिन हरियाली तीज और हरतालिका तीज को लेकर लोगों के बीच काफी कंफ्यूजन है। कुछ लोगों को लगता है कि ये दोनों ही तीज एक होती हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हरियाली और हरतालिका तीज एक दूसरे से बिल्कुल अलग होती है। आइए जानते हैं हरियाली तीज और हरतालिका का धार्मिक महत्व, इनमें अंतर। डॉट विनायक चतुर्थी व्रत आज इस शुभ मुहूर्त में करे भगवान गणेश की पूजा, मिलेगी सफलता। बिना व्रत कथा पढ़े अधूरी मानी जाती है विनायक चतुर्थी की पूजा। किस दिन मनाई जाएगी हरतालिका तीज? जाने डेट, शुभ मुहूर्त और महत्व। हरियाली तीज और हरतालिका तीज में अंतर। बता दें कि हरियाली तीज और हरतालिका तीज अलग-अलग महीने में आती है। हरियाली तीज सावन के महीने में मनाई जाती है और हरतालिका तीज भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की तीज के दिन मनाई जाती है। एक तीज से व्रत शुरू होता है और दूसरी तीज पर व्रत की समाप्ति होती है। हालांकि दोनों ही तीज में माता पार्वती व भगवान शिव का पूजन किया जाता है और यह पूजन महिलाएं अखंड सौभाग्य की कामना से करती हैं। डॉट दोनों के नियम एक दूसरे से बिल्कुल अलग। हरियाली तीज की बात करें तो इसे मौजमस्ती का पर्व कहा जाता है। यह दिन महिलाओं व कुंवारी कन्याओं के लिए बहुत ही खास होता है। इस दिन सभी एक जगह इकट्ठा होकर हंसी ठिठोली करती है और इस दौरान झूला झूलने की भी परंपरा है। कई जगहों पर हरियाली तीज के दिन लड़कियां अपने मायके जाती हैं और वहां मस्ती करती हैं। इस दिन हरे रंग का विशेष महत्व माना गया है, इसलिए महिलाएं हरियाली तीज के दिन हरे कपड़े और हरी चूड़ियां पहनती हैं। साथ ही इस दिन मेहंदी लगाने की भी परंपरा है। डॉट वहीं हरतालिका तीज के दिन महिलाएं कड़े नियमों के साथ व्रत रखती हैं। इस दिन माता पार्वती और भगवान शिव की पूजा की जाती है।